हेलो एवरीवन, मैं हूं आशा और आप सभी को ASHA IDEAL COOKING में स्वागत है। तो आप सभी को हमें गुड न्यूज़ देना है, वो गुड न्यूज़ है मुझे यूट्यूब से ये फर्स्ट पेमेंट मिली है, इसके लिए आप सभी को हम दिल से धन्यवाद करती हूँ। हंड्रेड डॉलर्स जब कंप्लीट होती है तब आपको फास्ट पेमेंट मिलती है, तो मैं बहुत ही खुश हूँ। यूट्यूब को भी हम फिर से धन्यवाद करती हूँ, मेरे फ्रेंड्स व्यूअर्स को सभी को हम धन्यवाद करती हूँ दिल से। मुझे बहुत ही सपोर्ट किया, आप भी हमें सपोर्ट कीजिए आगे जाने के लिए। तो प्लीज़ हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और हमारे साथ दीजिए। तो आज हम कोई रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ, मेरे कुकिंग चैनल है तो रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ। आ, आज हम आपको कुछ दिखाएंगे। मेरे घर के बगल में कुछ सब्जियाँ उगाई हूँ तो वो हम आपको दिखा देती हूँ। तो चले।
तो यहाँ पर देखिए हमने ढेर सारा पाट साग उगाया और ये कितना हरियाली दिख रहा है। तो इसे देखकर मन को भी बहुत ही शांति मिलती है। तो उसके साथ यानी उसके बगल में हम यहाँ पर ये देखिए लाल साग उगाया और ये भी बहुत ही हेल्दी साग होती है और इस साग को हम सभी पसंद करती हूँ। तो बच्चे से लेकर बड़ों तक इसे खा लेती है क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट साग होती है लाल साग, और ये बहुत ही टेस्टी भी होती है। तो इस साग को हम कभी-कभार इसी तरह तोड़ कर ले जाती हूँ और इसे पका कर खा लेती हूँ। तो इस साग की रेसिपी भी हमने आपके साथ शेयर किया। उसके बगल में ये बरबट्टी भी हमने उगाया। तो देखिए छोटा-छोटा बरबट्टी है, अभी तक ये खाने के लायक नहीं है और ये खाने के लिए और भी तीन चार दिन लगेंगे। तो बहुत ही छोटा है, फूल आ गई, उसके साथ ये छोटा-छोटा बेबी बरबट्टी भी है। तो ये देखिए बहुत ही छोटा है और ये खाने के बिल्कुल भी लायक नहीं है और भी समय लगेंगे। तो कुछ दिन बाद हम इसे तोड़ कर ले जाएंगे और इसकी सब्ज़ी तैयार करेंगे। और उसके साथ देखिए यहाँ पर खीरा भी हमने उगाया। तो खीरा ढेर सारा आ गई फूल के साथ साथ, तो बड़ा हो गई, छोटा भी है। तो ये देसी खीरा है, इसके स्वाद बहुत ज़्यादा है हाइब्रिड खीरा से। तो ये ज़्यादा बड़ा नहीं होती, छोटी साइज़ की हो जाती है। तो ये खाने के लायक हो गई। तो ढेर सारा खीरा भी आ गई। ये देखकर।
मन को बहुत ही शांति मिलती है और घर की फ्रेश खीरा इसे को तोड़कर जब हम खाती हूँ तो बहुत ही टेस्टी भी लगती है। और ये देखिए बहुत ही छोटा छोटा खीरा आ गई, ये बड़े होने में तीन चार दिन और भी लगेंगे। तो ये देखिए ढेर सारा खीरा तो यहाँ से हम तोड़ कर ले जाएँगे खीरा और हम सभी मिलकर खा लेंगे। तो खीरा की कलर भी थोड़ा चेंज हो गई तो इसे हमने तोड़ लिया और काट लेंगे। तो बच्चे भी तोड़ रही है देखिए। तो बच्चे थोड़ा दिक्कत से तोड़ रही है और ये तोड़ लिया। और हम क्या करेंगे, इन दोनों खीरा को हम ले जाएँगे। बच्चे कह रही है, मम्मी इसे काट दो, हम खा लेंगे। तो ठीक है तो हमने घर में लेकर आई और तो देखिए खीरा को काटने के से पहले हमें क्या करना है, खीरा की जो करवाहट है उसे इसी तरह निकाल लेना है, नहीं तो खीरा हम नहीं खा पाएँगे। खीरा जब करवा होंगे तो इसे फेंक देना चाहिए, बिल्कुल भी मत खाइए। तो इसी तरह हम खीरा को पिलर से पील कर रही हूँ, आप चाहे तो ऐसे भी खा सकती हो खीरा को। तो बहुत ही अच्छी तरह से हमने धो कर ले लिया। धोने के बाद हम इसे काट लेंगे और ये बहुत ही फ्रेश है, फ्रेश फ्रेश हमने देखिए तोड़ कर लेकर आई और इसे काट लिया। और मसाला तैयार कर रही हूँ, इसमें नमक और लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। आप चाहे तो चाट मसाला पाउडर भी डाल सकती हो, हमने नहीं डाल दिया। ऐसे ही ये बहुत ही टेस्टी होती है खीरा, सिर्फ नमक और मिर्च से भी। तो हम बहुत ही अच्छी तरह से खा लिया और इन्जॉय भी किया। ये बहुत ही टेस्टी थी, फ्रेश फ्रेश खीरा। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल में पहली बार आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलेंगे।